हेलो दोस्तों, Ok Jobs के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का स्वागत है। हम आज पढ़ने वाले हैं दोस्तों क्वेश्चन की हमारे पास heat की पार्ट नंबर थर्ड सीरीज है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आपको ना पार्ट नंबर वन और पार्ट नंबर टू आपको डिस्कस करा चुके हैं ऑलरेडी, आप लोग उन वीडियोस को अवेलेबल है physics बाई नंदराम सर के नाम से। आपको प्लेलिस्ट में जाके आप यूट्यूब पे चैनल पे जाइएगा, पहले यूट्यूब खोलिएगा और सर्च वाले ऑप्शन में जाके Ok Jobs डालो और उसके बाद है ना यहाँ आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। जिसमें physics या बायोलॉजी वाला जो टॉपिक है वो आपको दिया हुआ है MCQs के नाम से, तो आप जाके देख सकते हो। हम जो आज पढ़ने वाले हैं दोस्तों heat वाले जो टॉपिक है ना उसको कंप्लीट करने वाले हैं और उसमें जो भी चीज़ें हैं ना हम लोग एक एक करके देख लेंगे। हमने 40 क्वेश्चन पार्ट वन और पार्ट टू में कर लिए हैं। अभी जो हमारा थर्ड जो पार्ट रहेगा दोस्तों उसमें इकतालीस से स्टार्ट करते जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनको कवर करके और पार्ट थ्री में हम लोग जितने भी heat के क्वेश्चन बनेंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं उनका डिस्कस करके इसको ख़त्म करेंगे। तो हम लोग जो देखो स्टार्ट करते हैं कि दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में है एक चीज़ दी हुई है क्वेश्चन में, देखो जिस ताप पर कोई द्रव, जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर वाष्प में बदलता है, ठीक है, मतलब <clears throat> वह temperature या वह ऐसा कोई सा पॉइंट होगा जिस पर दोस्तों जो लिक्विड है ना दोस्तों उसको हम लोग heat करते हैं और heat देने के बाद वो दोस्तों किससे बदलता है। देखो लिक्विड का अगर heat लेने के बाद, heat उसको देने के बाद लिक्विड का किससे बदलना दोस्तों, वेपर में बदलना, किससे बदलना, वेपर में बदलना या वाष्प में बदलना, द्रव का किसमें बदलना, वाष्प में बदलना, बताओ क्या कहलाता है। मैं अगर दोस्तों आपको दूसरे तरीके से समझाऊं, मेरे हमने हमारे पास क्या है, पानी है और पानी को हम लोग heat देने के बाद उसको किसको कर देते हैं, गर्म, तो वो वेपर में चेंज होगा, तो उसको क्या बोलते हैं, बॉइलिंग करना। क्या बोलते हैं, बॉइलिंग करना। That means उसको क्या बोलेंगे, क्वथनांक, ठीक है। तो आपके पास क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, क्वथनांक, दैट इज बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे बॉइलिंग पॉइंट की, तो देखो ये हमारे पास हो जाएगा पॉइंट नंबर, हमारे पास option number C. Next question की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 42, 42 क्या कहता है, यदि देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन, दाब बढ़ने से किसी द्रव का क्वथनांक क्या होता है, बढ़ता है। दोस्तों मैंने आपको कितनी बार, सॉरी, दाब बढ़ने से आ, किसी द्रव का क्वथनांक दोस्तों क्या होगा, बढ़ेगा, बिल्कुल करेक्ट है। अगर हम लोग किसी का प्रेशर अगर दोस्तों बढ़ा देंगे तो उसका क्वथनांक भी और क्या हो जाएगा दोस्तों, बढ़ जाएगा। देखो यही कारण है, हम लोग देखते हैं कि प्रेशर कुकर में ना खाना किस लिए जल्दी पकता है, इसका वही कंसेप्ट है कि जो चीज़ जितना जल्दी पक रही, मतलब वो तो पहले ज़्यादा कम पे पक रही, वो ज़्यादा पे पक रही थी, अब जल्दी पकने लगेगी, because हम लोगों ने गैस समीकरण पढ़ रखी है दोस्तों, पी वी इक्वल्स टू क्या होती है, एम आर टी। हमने वॉल्यूम फिक्स कर दिया है, मास फिक्स कर दिया है, आर फिक्स कर दिया है, दैट मीन्स पी किसके समानुपाती हो गया दोस्तों, टी के। मैंने कहा था ना जब दोस्ती किसमें हो, समानुपाती में, किसमें हो, समानुपाती में हो, तो अगर हमने प्रेशर बढ़ाया है तो टी का मान दोस्तों क्या होगा, बढ़ेगा, और सेकंड अगर पी का मान हमने घटाया है तो टी का मान दोस्तों क्या होगा, घटेगा। ये विशेष तौर पे आपको याद रखना है, ये कंसेप्ट आपको भूलना नहीं है, इससे बहुत सारे सवाल आपके सही होता है। तो दोस्तों हमारे पास क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, option number A that is correct answer. हम लोग बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर, हमारे पास क्वेश्चन नंबर तैंतालीस तो फोर्टी थ्री है ना दोस्तों, पानी का त्रिगुणात्मक या ट्रिपल पॉइंट होता है। अब देखो सुनो, मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन सोल्व कराने से पहले मैं आपको एक ग्राफ बनाता हूं दोस्तों। इधर क्या होता है बताओ, इधर होता है दोस्तों प्रेशर, इधर वाला ग्राफ किसका चलता है, प्रेशर का चलता है, ठीक है। और मैं अगर इधर की बात करूंगा दोस्तों, यहाँ पर दाब है हमारा, यहाँ पर क्या है दोस्तों, इस स्थिति में दाब है। इसको थोड़ा सा हम लोग इंक्रीज कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है, temperature, यहाँ पर क्या है दोस्तों, temperature है, मतलब तापमान है। इधर वाले एक्सेस पर क्या है, तापमान है। अब आप लोग सोचो कि यहाँ से इस तरीके का दोस्तों पॉइंट होता है ऐसे करके, और यहाँ पर अलग ऐसे डिवाइडेशन होता है। हम लोग देखते हैं कि इसकी कंडीशन होती है। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, सॉलिड, यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, लिक्विड। अब सॉलिड लिक्विड को मैं आपको हिंदी में लिख देता हूँ दोस्तों, और इधर क्या होती है, गैसेस होती है। आप लोग सुनो कि इसमें है क्या, एक बिंदु जिसमें हम लोग बोलते हैं इसको ट्रिपल पॉइंट दोस्तों ये आता है, इसमें इसके अकॉर्डिंग चलते हैं ना, temperature दोस्तों कितना होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन सिक्स केल्विन, ठीक है। तो ये हमको आता है यहाँ पर जो हमारे पास ट्रिपल पॉइंट पे होता है। इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों ठोस, इसको बोलते हैं दोस्तों द्रव, ठीक है, और इसको बोलते हैं हम लोग गैस के नाम से। अब बात को सुनिएगा, एक ऐसा बिंदु, इसको हम बोलते हैं दोस्तों ट्रिपल पॉइंट, या उसको ट्रिक बिंदु के नाम से जाना जाता है। एक ऐसा बिंदु जहां पर ठोस, द्रव और गैस तीनों दोस्तों क्या रहते हैं, एक ही अवस्था में रहते हैं, ठीक है, तीनों एक ही अवस्था में रहते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल पॉइंट बोलते हैं। वो मैंने आपको सम, दिया समझा है, इस तरह की कंडीशन है। और उसके लिए temperature कितना होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन सिक्स केल्विन तो पॉसिबल होगा। तो <clears throat> आप लोगों ने देखा पानी का ट्रिपल पॉइंट होता है, तो यहाँ पर देखो ये पॉइंट है दोस्तों, इसमें डैश नहीं है, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ, ये सारे के सारे क्या है दोस्तों, पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर भी पॉइंट है, तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन सिक्स देखो डिग्री सेंटीग्रेड है तो डिग्री सेंटीग्रेड नहीं होगा दोस्तों, फ़ारेनहाइट नहीं होता दोस्तों, क्या होगा, केल्विन होगा। क्या होगा, दो two seventy three point one six kelvin, ठीक है। मैंने इसमें आपको लिख दिया है two seventy three point one six kelvin यहाँ पर temperature होगा, जो पानी का ट्रिपल पॉइंट होगा, जो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की करेक्ट को बहुत टिपिकल, ये ना इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने अगर जिस भी लड़के ने इसको पढ़ाई से ढंग से पढ़ा है ना तो वही क्वेश्चन बच्चा कर पाएगा, अदरवाइज ये क्वेश्चन हिलेगा नहीं आप लोगों से। समस्या क्या आएगी, हम लोग इतना डीपली पढ़ते नहीं है और आप लोगों को पढ़ाया जाता है लेकिन आप लोग ध्यान नहीं रखते हो दोस्तों, इसका कारण ये है, बाकी का और कोई ऐसा <clears throat> कारण नहीं है, ठीक है। आप लोग वीडियो में जाके देख लो, मैंने सब कुछ आपको पढ़ा दिया है। क्वेश्चन नंबर 44, वह ताप जिस पर बर्फ और पानी बाष्प संतुलन बनाए रखते हैं, अभी बताया था दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, त्रिक बिंदु बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। 45 क्या कह रहा है दोस्तों, वाष्पीकरण की दर निर्भर करती है। अब मैं आपको बता दूं तो दो कंसेप्ट है, एक तो इवोपरेशन होता है, एक बाष्पीकरण होता है। दोनों में डिफरेंस ये है कि देखो अर्थ कॉटन होता है ना दोस्तों, गर्मियों के दिनों में मिट्टी के जो मटका होता है उसके अंदर पानी क्या होता है, ठंडा, उसका कारण क्या होता है, वाष्पीकरण। क्या होता है, वाष्पीकरण। या हम लोग देखते हैं कि हम लोग धूप में दोस्तों कपड़ों को सुखाते हैं तो कपड़े ना <clears throat> सूख जाते हैं, या फिर हम लोग देखते हैं कि हमारे पास अगर हम लोगों को धूप नहीं है, हमने नीचे कपड़े सुखा दिए तो कपड़े सूख जाते हैं, क्योंकि उसमें जो पानी होता है वो heat पाकर भाप के रूप में क्या होता था दोस्तों, उड़ जाता है। तो इस विधि को क्या बोलते हैं, <clears throat> वेपोराइजेशन क्या बोलते हैं, बाष्पीकरण या वेपोराइजेशन। अब बताओ ये किस किस पर निर्भर करेगा दोस्तों? जो वेपोराइजेशन है दोस्तों क्षेत्रफल के क्या होता है समानुपाती, temperature के भी क्या होता है समानुपाती, और <coughs> दाब के भी क्या होता है समानुपाती। जितना ज़्यादा बड़ा क्षेत्रफल होगा दोस्तों उतना ही जल्दी ये सूखेगा, जितना ज़्यादा temperature डिफरेंस होगा उतना ही ज़्यादा सूखेगा। तो इसका मतलब आप लोग ध्यान रखना, ये मात्रा पर निर्भर नहीं करता है दोस्तों। ये पूछ रहा है किस पर निर्भर नहीं करती है रेट, तो ये मात्रा पर निर्भर नहीं करता है दोस्तों, बाकी की सारी चीज़ों पर ये निर्भर करता है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है 46। 46 क्या कह रहा है कि जल का क्वथनांक, ठीक है, क्या दिया हुआ है, जल का क्वथनांक होता है दोस्तों। जल का क्वथनांक देखो सदैव 100 डिग्री सेंटीग्रेड से होता है, पात्र के पदार्थ पर निर्भर करता है, आपेक्षिक आर्द्रता पर। देखो इन पे अगर हम लोग देखेंगे तो इस पे नहीं करेगा दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको भी बताया था प्रेशर के घटने बढ़ने से, प्रेशर के घटने बढ़ने से, क्योंकि प्रेशर के समानुपाती में ये है, तो प्रेशर अगर घटेगा, प्रेशर अगर बढ़ेगा तो टी भी दोस्तों क्या होगा, बढ़ेगा। दूसरी कंडीशन मैंने आपको बताई थी, प्रेशर का मान अगर घटेगा तो टी का मान भी दोस्तों क्या होगा, घटेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जल की सतह, खुली जो सतह है ना, उसके दाब पर निर्भर करता है कि उस पर कितना दाब लग रहा है उस प्लेन के ऊपर, <clears throat> हमारे पास सरफेस पर कितना दाब नहीं लग रहा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 46 का option number D. Next question की बात करते हैं दोस्तों, फोर्टी नंबर, क्वेश्चन नंबर 47 ये क्या कह रहा है, बर्फ में स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है, दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक होगा। अब बताओ आप, मैं आपको ये कितनी बार समझा चुका हूं दोस्तों। <clears throat> गलनांक के लिए मैंने कहा था जब बात दोस्तों किसकी होती है, बर्फ की। मैंने आपको दो कंडीशन बताई थी गलनांक के केस में। मैंने आपको गलनांक के केस में दोस्तों पहली कंडीशन ये बताई थी जिसमें ए बताया था वे तरल जिनको गर्म करने पर उनका आयतन दोस्तों क्या होता है, बढ़ता है। ठीक है, आयतन क्या होता है दोस्तों, आयतन दोस्तों उनका क्या होता है, बढ़ता है, तो उनका दाब बढ़ाने पर दोस्तों गलनांक का मान भी क्या होता है दोस्तों, बढ़ता है। ठीक है, तो इनके एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, मोम था दोस्तों एक तो, और एक क्या था दोस्तों घी, ये दो एग्जाम्पल बताए थे। लेकिन अगर दोस्तों ऐसे तरल, ठीक है, ऐसे पदार्थ जिनको पिघलाने पर उनका आयतन दोस्तों क्या हो जाता है, कम, उनका आयतन क्या हो जाता है कम, तो उनका दाब अगर बढ़ाते हैं दोस्तों तो उनका गलनांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जैसे उसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, एग्जाम्पल तौर पे मैंने आपको बताया था आइस, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग हिंदी में, बर्फ। ठीक है, ये कंडीशन मैंने आपको कितनी बार बताया है। तो आपसे कह रहा है कि बर्फ पर स्केटिंग करना पसंद है, दाब बढ़ाने पर गलनांक का मान दोस्तों क्या हो जाता है, घट जाता है। Option number C that is correct answer. आप लोगों ने यहाँ से आंसर लगा सकते हो, आपके वीडियोज में भी है और इनमें मैंने सॉल्यूशन में भी कई बार बता दिया, तो आप जाके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर दोस्तों क्या है हमारे पास 48, प्रेशर कुकर में भोजन कम समय में तैयार हो जाता है क्योंकि दाब बढ़ाने से हमारे पास अभी बताया था क्वथनांक बिंदु का मान दोस्तों क्या हो जाता है, क्वथनांक भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। तो इसमें दिया जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, जल का क्वथनांक घट जाता है, भोजन कम ऊष्मा लेता है। देखो ऊष्मा ऊष्मा का चक्कर नहीं है दोस्तों, इसमें चक्कर है सीधा जल का क्वथनांक क्या हो जाता है, बढ़ जाता है प्रेशर के साथ साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 49।
49 की बात करेंगे, देखो क्या आएगा। यहाँ पहाड़ों पर पानी निम्न तापमान पर उबलने लगता है। अब बताओ नॉर्मल पानी कितने पे उबलता है मुझे बताना, जीरो डिग्री, सॉरी पानी कितने पे उबलता है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर। ये पानी का क्या होता है दोस्तों, बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। हम लोग क्वथनांक बिंदु की बात करते हैं ना। अब बात दोस्तों यहाँ ऐसे है कि हम पहले कहाँ थे, ये सब घटना कहाँ हो रही थी दोस्तों, धरातल पे। अब हमारा मन किया हम तो चढ़ गए पहाड़ी पे, पहाड़ों की बात हो रही ना, पहाड़ी पे तो हाइट जा रही कि नहीं जा रही, हम तो यहाँ पे दाल बनाएंगे, तो यहाँ पर हम लोग हाइट चलेंगे ना, तो यहाँ पर देखो हाइट हो गई। और मैंने आपको बता रखा है दोस्तों जैसे जैसे हाइट बढ़ती है वैसे वैसे प्रेशर का मान कम होता है, और वैसे वैसे प्रेशर का मान कम होता है, ताप का मान कम होता है। इसका मतलब हो गया ताप का कम होना मतलब क्वथनांक बिंदु का दोस्तों क्या होना, कम होना। तो यहाँ पर जो हमारे पास क्वथनांक बिंदु है उसका मान भी क्या हो जाएगा दोस्तों, कम हो जाएगा क्वथनांक बिंदु का। और क्वथनांक बिंदु का मान कम होगा, इसका मतलब ये हो गया कि हमारा ना पानी है ना दोस्तों 100 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम तापमान पर क्या होगा दोस्तों, जल्दी जल्दी उबलने लगेगा, अधिक पे नहीं कम पर ही उबलने लगेगा। ऑप्शन नंबर ए आएगा, फोर्थ क्वेश्चन नंबर 40 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या कहता है देखो, बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है। अब आपको ये मालूम है कि पहले तो ये बताओ मुझे गुप्त ऊष्मा होती क्या है, ये मालूम है आपको? मैं आपको <clears throat> ये चीज़ डिफाइन कर देता हूँ। देखो गुप्त ऊष्मा का मतलब होता है दोस्तों, इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, जो काम गुप्त में होता है वही उसको नहीं ना, इसमें हम लोग उसको क्या बोलते हैं, जो ऊष्मा काम आती है उसको गुप्त ऊष्मा बोलते हैं, लेटेंट heat. अब देखो किस तरीके से ये काम हो रहा है वो आपको देखना है। गुप्त ऊष्मा का कंसेप्ट, जो कंसेप्ट है ना, मैं आपको क्लियर करा देता हूँ। देखो यहाँ इस तरीके से हम लोगों ने चीज़ों को देखा है ऐसे करके। अब आप लोग देखो इसका temperature दोस्तों मान के चलो माइनस के बीस डिग्री सेंटीग्रेड था, इसका temperature कितना था, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो आप समझने की कोशिश करिएगा 100, और यहाँ पर क्या है दोस्तों ये ज़्यादा हो गया 100 से, मान के चलो 200 हो गया है, तो वो चीज़ हमको दी हुई है। तो हम लोग देखो क्या कह रहे हैं कि यहाँ ये क्या थी दोस्तों, बर्फ़ है, और यहाँ पर भी क्या है दोस्तों, ये भी यहाँ पर भी क्या है, बर्फ़ है। लेकिन ऐसी स्थिति इसमें हम लोग इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, सेंसिबल heat के नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं इसको, सेंसिबल heat के नाम से जानते हैं कि इस heat में दोस्तों अवस्था परिवर्तित नहीं होती है, ठीक है, अवस्था परिवर्तन नहीं होता है सेंसिबल में, अवस्था परिवर्तन तो होता नहीं है, अवस्था परिवर्तन नहीं होता है दोस्तों। लेकिन इसमें क्या होता है दोस्तों, तापमान बदलता है, तापमान क्या होता है, बदलता है। तो उस समय जो heat रिलीज होती है ना उसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, सेंसिबल। लेकिन ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्फ है और यहाँ पर क्या जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर दोस्तों क्या है, जल है। temperature समान है, temperature समान है, ठीक है। और यहाँ बर्फ, <clears throat> यहाँ पर अवस्था बर्फ से क्या हो गई दोस्तों, पानी में आ गई। तो अगर आपसे गुप्त ऊष्मा की अगर प्रॉपर्टी पूछे आपसे तो आप क्या कहोगे बताओ, गुप्त ऊष्मा की प्रॉपर्टी क्या होगी दोस्तों, अवस्था तो क्या होती है, चेंज होती है, ये आप लोग लिख देना, अवस्था बदलेगी, अवस्था बदलेगी लेकिन तापमान क्या रहेगा दोस्तों, समान। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अवस्था बदलेगी और तापमान क्या रहेगा दोस्तों, समान। सेंसिबल है ना, उसका उल्टा है, उसमें अवस्था नहीं बदलती, temperature बदलता है, ठीक है, जैसा इसमें देख रहा है। लेकिन इसमें दोस्तों अवस्था नहीं बदलती, अवस्था बदलती है और temperature क्या रहता है, समान गुप्त में। अब देखो कई बार आप लोगों से इस तरीके का सवाल पूछा गया है कि गलन की गुप्त ऊष्मा, गलन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का मतलब <clears throat> बर्फ है तो उसका आइस बनना, उसका गलना, बर्फ है तो उसका क्या बनना, तरल भाग में आना, जल में आना। तो इसका फॉर्मूला जो जनरली होता है ना दोस्तों, वो होता है एल बराबर क्यू बटे एम। एल बराबर क्या होता है, क्यू बटे एम। इसमें यह होगा कि एक किलो हम लोगों ने एम का मान एक ले लें तो एक के जी मास, एक के जी बर्फ की जितनी अगर गलाना है तो उसको जितनी ऊष्मा चाहिए होती है वो किसके बराबर होती है दोस्तों, गुप्त ऊष्मा के बराबर होती है। इसका मात्रक देखोगे, ऊष्मा का मात्रक क्या होता है, जूल, इसका मात्रक क्या होगा, किलोग्राम। तो मेरे पास इसका मात्रक क्या हो जाएगा, जूल पर केजी। लेकिन हम लोग अगर इसका सीजीएस देखेंगे दोस्तों तो जूल ऊर्जा का सीजीएस मात्रक क्या होता है, कैलोरी, और किलो इसका द्रव्यमान का कितना होता है, ग्राम। तो मेरे पास क्या आ जाएगा, <clears throat> कैलोरी पर ग्राम। तो इसका आंसर मेरे पास गलन की है दोस्तों, तो क्या लगेगा, 80 किलो कैलोरी, सॉरी 80 किलो नहीं, 80 कैलोरी पर ग्राम करेक्ट आंसर लगेगा, option number C. Question number 50 है दोस्तों, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 51, क्वेश्चन नंबर क्या है, 51। उस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, गलन की वाष्पन ऊष्मा। इसमें क्या पूछ गई है दोस्तों, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। तो आप लोग ध्यान रखना कितना आएगा, 536 किलो कैलोरी पर, सॉरी कैलोरी पर ग्राम। गलन कम होती है, वाष्पन में हमको ज़्यादा ऊष्मा चाहिए होती है, गलाने में नहीं चाहिए होती, तो इसलिए इसका मान क्या होता है, कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52। 52 की बात करेंगे दोस्तों तो देखो 52 क्या कह रहा है, 52 में ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम किससे संरक्षित है, होता है, मतलब जो थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ है वो किससे संबंधित है। देखो पहला लॉ आपको पता है क्या कहता है, ना तो ऊर्जा को नष्ट कर सकते हैं ना ऊर्जा को बना सकते हैं, केवल एक रूप से दूसरे रूप में क्या कर सकते हैं दोस्तों, परिवर्तन कर सकते हैं। इसीलिए टोटल ऊर्जा का मान क्या रहता है, कांस्टेंट, मतलब जितना है उतना ही रहता है। जैसे मान के चले हम लोगों ने, अब हम लोग बोल रहे हैं तो मैंने कुछ कहा, मेरे पास अंदर एनर्जी है, मैं अब बोल रहा हूँ, इसका मतलब है मेरी माइक से साउंड हो रही है तो उसके बाद लाउड स्पीकर चेंज हो रही है। या हम लोग देखते हैं कि हमारे घर में क्या आ रही है दोस्तों, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, विद्युत ऊर्जा आ रही है। अब विद्युत ऊर्जा के द्वारा दोस्तों हमको क्या जल रहा है, हमारे घर में दोस्तों ट्यूबलाइट जल रही है, ठीक है, क्या जल रही है, ट्यूबलाइट जल रही है। तो ट्यूबलाइट ने देखो दोस्तों क्या किया, ट्यूबलाइट ने क्या किया, हमको दो प्रकार की ऊर्जा देती है दोस्तों ट्यूबलाइट। एक तो क्या देती है, प्रकाश ऊर्जा, एक तो हमको प्रकाश ऊर्जा देती है और साथ में क्या देती है, ऊष्मा, ठीक है, heat भी पैदा करती है। तो ऐसे ही हमारे पास मोमबत्ती के साथ होता है, वो भी हमें <clears throat> heat देती है और उजाला देती है। तो वो दो ही कंसेप्ट है, तो वो आपको ध्यान रखना है। एक किससे संबंधित आएगा दोस्तों, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम किससे संबंधित है, ऊर्जा से संबंधित है। ऑप्शन नंबर क्या लगेगा दोस्तों, बी। आगे बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर हमारे पास का है 53। 53 क्या कहता है दोस्तों, देखो आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना ऊष्मा गति के किस नियम से मिलती है। मैंने आपको बताया था दोस्तों, हम लोग अगर बाह्य रूप से दी गई ऊष्मा दो, अगर मैं किसी भी सिस्टम को बाह्य रूप से ऊष्मा देता हूं दोस्तों तो उसमें दो चीज होंगी कि वो ऊर्जा दोस्तों जिसको दी जा रही है ना, वो उस ऊर्जा को किस रूप में रखेगा, उसके जितने भी कण हैं उसको अवशोषित करेंगे, तो वो जो ऊर्जा होती है दोस्तों आंतरिक ऊर्जा होती है। कुछ भाग तो उसके आंतरिक ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। अब बाकी का भाग कहाँ आएगा दोस्तों, काम करने में। तो अगला काम होगा दोस्तों हमारे पास वर्क डन में। किसमें होगा दोस्तों, वर्क डन में होगा। तो हमारे पास इसका जो गणितीय रूप होता है दोस्तों तरह का होता है। मान के चलो आपको आपके <clears throat> घर वालों ने हज़ार रुपये दे दिए दोस्तों, हज़ार रुपये में से आपने ना अपने अकाउंट में कितने कर लिए, चार सौ रुपये जमा करा दिए, बाकी के छः सौ का क्या ले आए आप सामान, तो आपके पास सेविंग कितनी रही, चार सौ रुपये की। इसका मतलब वही आपकी क्या है दोस्तों, इंटरनल एनर्जी। वही क्या है, इंटरनल मतलब आंतरिक ऊर्जा। जो अगर किसी भी तंत्र को या किसी भी वस्तु को हम लोग ऊर्जा देते हैं तो उसके अणुओं के द्वारा आंतरिक रूप से जो ऊष्मा अवशोषित की जाती है या स्टोर की जाती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आंतरिक ऊर्जा। ठीक है, इसमें ऑप्शन क्या लगेगा दोस्तों, ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा की संकल्पना किस नियम से मिलती है दोस्तों, ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से मिलती है, जो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन 54 है दोस्तों। 54 क्वेश्चन की बात करेंगे। देखो रुद्धोष्म परिवर्तन में या एडियाबेटिक चेंज में क्या होता है बताओ, क्या होता है ऐसे नहीं, ये परिवर्तन में क्या होता है, ऊष्मा दोस्तों अपरिवर्तित रहती है। इस प्रक्रम में एडियाबेटिक में क्या होता है, ना तो ऊष्मा ली जाती है ना ऊष्मा क्या होता है दोस्तों दी जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना, ना तो ऊष्मा को लेते हैं ना ऊष्मा को देते हैं। तो ये सारी बात हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 54 में, इसलिए ऊष्मा चेंज नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या हो रहा है, समतापीय परिवर्तन। मैंने कहा था ना दोस्तों तीन चीजें होती हैं दोस्तों। अगर दोस्तों हमने कहा कि P बराबर कांस्टेंट है, ठीक है, P बराबर कांस्टेंट है, इसका मतलब P बराबर क्या है, स्थिर है। P का मान अगर चेंज नहीं होता है तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, आइसोबार। क्या बोलेंगे, आइसोबार। और एक क्या हो जाएगा दोस्तों, V for volume. तो ये अगर कांस्टेंट है तो हम उसको क्या बोलेंगे बताओ, कांस्टेंट है तो उसको भी बोलेंगे हम लोग आइसोकॉरिक। क्या बोलेंगे, आइसोकॉरिक, ठीक है, सम आयतनिक या समबारिक। एक दोस्तों मेरे पास क्या होता था, T बराबर अगर कांस्टेंट है तो बताओ उसको क्या बोलोगे, जिसके प्रोसेस के अंदर तापमान कांस्टेंट रहता है उसको हम किस नाम से जानते हैं, आइसोथर्मल। क्या कहेंगे उसको, आइसोथर्मल, या इसको क्या बोलते हैं हम लोग, समतापीय। ऐसा प्रक्रम जिसमें ना एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर जाने पर उसमें तापमान क्या रहता है दोस्तों, <clears throat> समान रहता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, समतापीय के नाम से उसको जानेंगे। अब ये कह क्या रहा है, ये कह रहा है दोस्तों समतापीय परिवर्तन में क्या होता है, ऊष्मा अपरिवर्तित रहती है, ऊष्मा एवं ताप, ताप अपरिवर्तित, ऊष्मा का ताप से यहाँ पर हम लोग करेक्ट नहीं करेंगे। केवल हम लोगों को बताया गया कि आइसोथर्मल में क्या होता है कि दोस्तों इस केस में केवल temperature चेंज नहीं होता है, तो वो हमको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 56। देखो 56 क्या कह रहा है, 56 की बात करते हैं दोस्तों, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या कार्य होता है। हमने हमारा घर पे जो फ्रिज होता है ना, रेफ्रिजरेटर दोस्तों किसको बोलते हैं, फ्रिज को बोलते हैं। फ्रिज में जो एक बाल्ब लगा होता है दोस्तों, एक छोटा सा बटन होता है जिसको थर्मोस्टेट बोलते हैं दोस्तों, वो temperature को एक समान बनाए रखने के लिए होता है, ठीक है। वो temperature हमारा क्या रहे दोस्तों, एक जैसा रहे, एक समान रहे, इक्वल temperature रहे, उसके लिए हम काम में लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 57 है, में क्या दिया हुआ है, कमरे को ठंडा कैसे किया जा सकता है? अब बताओ, कमरे आप कहोगे सर कूलर चला लो, एसी चला लो तभी तो ठंडा होगा, नहीं ऐसे कैसे होगा? अबे दादा चला तो लेंगे, लेकिन क्या होगा पता है आपको, उसमें जितनी भी गैसें होंगी ना, संपीड़ित गैस होंगी, तो उनको बाहर छोड़ेंगे। मतलब कूलर जब अगर चलेगा तो वो बहुत प्रेशर से हवा देगा, प्रेशर से हवा देगा तो जितनी भी हवा है ना उसके अंदर जो गर्म गर्म चीज़ है उसको प्रेशर से क्या निकाल देगा दोस्तों, बाहर निकाल देगा। तो यहाँ पर पीड़ित नहीं है, ध्यान रखना, ये पीड़ित नहीं है दोस्तों, ये टाइपिंग एरर है। ये क्या है, संपीड़ित। क्या है दोस्तों, ये किसी रोग से पीड़ित नहीं है, ये संपीड़ित है। कूलर को चला रहे हैं हम लोग यहाँ, तो इसका अर्थ ये हो गया कि कूलर यहाँ से चलेगा ना तो यहाँ इसकी विंड्स चलेंगे, तो यहाँ पर अधिक प्रेशर से जितने भी गर्म हवा होगी धक्का लगा के आगे चली जाएगी, तो कमरे को ठंडा एक ही तरह से कर सकते हैं। रसोई गैस से नहीं, पानी के बहने से नहीं, ठोस को पिघलाने से भी नहीं कर सकते। किससे करेंगे दोस्तों, संपीड़ित गैसों को छोड़ने से। समझ गए आप लोग। एसी भी चलता है तो हमारे पास ऊपर से हवा आती है कंप्रेसर के द्वारा, ठीक है, या हम लोग फ्रिज चलाते हैं तो उसमें भी हवा आती है, या हम लोग कूलर चलाते हैं तो भी यही काम होता है। इसका मतलब हो गया संपीड़ित हवा के द्वारा संपीड़ित गैस को छोड़ने पर ही हम कमरे को ठंडा कर सकते हैं। आगे देखो, इसने कहा है कि सूर्य की सतह का तापमान होता है। देखो मैंने बताया था ना, सूर्य की सतह को तापमान मापने के लिए किसका उपयोग करते हैं दोस्तों, पायरोमीटर का। किसका उपयोग करते हैं, पायरोमीटर का। और पायरोमीटर दोस्तों इसको दूसरा नाम होता है संपूर्ण विकिरण मापी। क्या होता है दोस्तों, संपूर्ण विकिरण मापी के नाम से भी इसको जानते हैं, संपूर्ण विकिरण मापी, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, संपूर्ण विकिरण मापी। और ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है दोस्तों, ये किस नियम पर काम करता है, स्टीफन नियम पर, ठीक है। ये हमारे पास स्टीफन वाले नियम पर काम करता है। स्टीफन नियम क्या होता है दोस्तों, जितनी ऊर्जा निकलती है ना दोस्तों वो temperature के चतुर्थ घात के समानुपाती होती है। और यहाँ से हमारे पास वैल्यू आती है E equals to sigma T four, ठीक है, ई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, sigma into T into four. तो ये आपका रिलेशन आएगा दोस्तों। अब आप लोग देख लो, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है दोस्तों, छः हज़ार केल्विन। कितना होता है, छः सिक्स थाउजेंड केल्विन होता है। आगे देखो <clears throat> क्वेश्चन नंबर है दोस्तों हमारे पास, किसी बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड, देखो किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम का सेंटीग्रेड तापमान का कितना होता है, दुगना। ऐसा कह रहा है ये, एक बिंदु ए है, ऐसा कौन सा बिंदु होगा जिस पर फ़ारेनहाइट है ना दोस्तों डिग्री सेंटीग्रेड का दोस्तों कितना होता है, दोगुना। अब समझ रहे हो बात को आप। तो मैं आपको <clears throat> बता चुका हूं स्केल कि अगर हम लोग स्केल के देखते हैं दोस्तों, C by five F minus के बत्तीस बटे कितना हो जाएगा हमारे पास नाइन, एक दोस्तों क्या के माइनस के दो सौ तिहत्तर बटे क्या था दोस्तों फोर सॉरी फाइव, ठीक है। हमारे पास आर वाई क्या था, फाइव था, आर वाई फाइव था, और हम लोगों ने देखा आर वाई हमारे पास आर रेन लाइन में कितना था, छः सौ बानवे बटे <clears throat> हमारे पास कितना आ रहा था, आ रहा था। हम लोग ऐसे डिग्री और सेंटीग्रेड का इसका रिलेशन पूछा है तो हम लोग इसको ले लेंगे सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस के बत्तीस बटे कितना हो जाएगा दोस्तों नाइन। अब आप लोग बताओ इसमें क्या रिलेशन दिया है कि फ़ारेनहाइट है वो डिग्री सेंटीग्रेड का कितना दुगना, बिल्कुल सही है भाई, ये सी है ये पाँच है, तो फ़ॉरेनहाइट को हम लोग टू सी कर देंगे। एफ बराबर क्या है, टू सी दिया हुआ है उनको सवाल में, तो ये जैसे कहेगा वैसे ही कर देंगे। ये हो गया दोस्तों टू सी बराबर क्या है बत्तीस बटे क्या है दोस्तों नाइन। इसको सॉल्व करना इधर, इसमें नाइन सी आएगा, इसका इससे गुना करोगे दोस्तों तो पाँच दूना क्या हो जाएगा दस, और इससे करोगे तो पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह एक सोलह। अब देखो <clears throat> इसको, इसको इधर लाओ, इसको इधर ले आओ, तो आप लोग देखो इसमें क्या करोगे, इसको इधर लाओगे तो दस में से क्या घट जाएगा दस सी, इसको इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा नाइन सी, इसको इधर लाओगे तो साठ। तो डिग्री सेंटीग्रेड में हमारे पास मान कितना आ जाएगा दोस्तों, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एक साठ डिग्री फ़ारेनहाइट। कितना आएगा आंसर मेरे पास एक साठ डिग्री फ़ारेनहाइट करेक्ट आंसर आएगा, जो आप देख लेना। <clears throat> आगे क्वेश्चन है दोस्तों सिक्सटी नंबर का। सिक्सटी में क्या हो रहा है, अशुद्ध, हम लोग देखते हैं कि अशुद्ध, अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक, द्रव देखो अशुद्धियों के कारण अगर किसी भी तरल में हम लोग अशुद्धियां मिला देते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट दोस्तों क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ध्यान रखना। आगे क्वेश्चन हमारे पास है सिक्सटी वन। सिक्सटी वन क्या कह रहा है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है। अब देखो आपकी जानकारी के लिए बता दूं मैं, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड, सैंतीस डिग्री फ़ारेनहाइट, ninety eight point four और ninety eight point four kelvin. देखो आप लोगों से सेल्सियस केल्विन ये बिल्कुल क्लोज दे रखा है, आप आंसर क्या लगाओगे दोस्तों, करेक्ट कितना होता है, करेक्ट की बात करोगे ना बिल्कुल एग्जैक्ट तो thirty six point nine degree centigrade ये होता है, लेकिन राउंड फिगर में इसको जब मानते हैं दोस्तों तो कितना मानते हैं, इस temperature पर मानव को ना तो बुखार आता है, ना कोई दर्द होता है, ना कोई बीमारी होती है, तो उस केस में बात करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड इसका तापमान आएगा। आगे देखो हम लोग बात करने वाले क्वेश्चन नंबर हमारे पास कितना दिया हुआ है, सिक्सटी टू। सिक्सटी टू में क्या हो रहा है, सिक्सटी टू में हम लोग बात करेंगे, देखो खाना पकाने के बर्तनों के नीचे का बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है। अब आप लोग खाना बनाते हो, सब लोग रूम पर रहते हो, ठीक है, आप सबको पता है, या हम लोग गांव में भी रहते हैं तो घर पे भी रहते हैं, तो देखो नीचे वाला जो पोर्शन होता है ना उसका बर्तन का तो ब्लैक होता है, और ब्लैक की क्या खासियत होती है दोस्तों, वो जितनी भी ऊर्जा होती है ना उसका सबका क्या कर लेता है, एब्जॉर्बेशन कर लेता है। तो काली सतह ऊष्मा की क्या होती है दोस्तों, अच्छा अवशोषक होती है। यही इसका क्या होगा दोस्तों, करेक्ट आंसर लगेगा, आप ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, डी। क्वेश्चन नंबर है दोस्तों सिक्सटी थ्री। सिक्सटी थ्री में क्या हो रहा है देखो, सेल्सियस ताप में, सेल्सियस माप में माप का कौन सा तापक्रम तीन सौ केल्विन के बराबर होगा। अब आपको ना ये देखो क्वेश्चन सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है, तुरंत आंसर आ जाएगा। अगर आपको लगता है कि हमें सॉल्व करना है तो आप कर सकते हो। देखो आप अगर दोस्तों इसमें देखते हो कि अगर हम लोगों को केल्विन दे रखा है, ये बात समझ में आ गई। अब आप लोगों को मैंने अब बताया था कि एक केल्विन, ठीक है, एक केल्विन की बात करेंगे तो दो सौ तिहत्तर में दोस्तों क्या जोड़ देता है, डिग्री सेंटीग्रेड। क्या जोड़ देता है, डिग्री सेंटीग्रेड। अब ये पूछ रहा है कि इतने केल्विन में कितने डिग्री सेंटीग्रेड होंगे, तो यह दो सौ केल्विन दिया गया है, सामने कितना दो सौ तिहत्तर केल्विन, और क्या दिया हुआ दोस्तों डिग्री सेंटीग्रेड। इसको इसमें से लेस करके देखना, तीन सौ में से टू सेवेंटी थ्री घटाओगे, आगे क्या बचेगा डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसमें से घटाओगे तो कितना आएगा सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड आएगा, ध्यान रखना। ऑप्शन आपके पास क्या है, कोई दिया हुआ है कि सत्ताईस आंसर बिल्कुल दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर क्या लगेगा दोस्तों, बी।
ठीक है, इसमें क्या आएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये आरआरबी 2009, आप लोग जितने भी एग्जाम हो रहे हैं ना दोस्तों सभी में ये चीज़ें आ रही है, आप लोग समझने की कोशिश करिएगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको देखिएगा। आपको फिर भी कोई समस्या आती है तो आप <clears throat> कमेंट सेक्शन में जो भी आपको बोलना है पढ़ाई से संबंधित वो आराम से आप बोल सकते हो। देखो ब्लैक बॉडी की, ब्लैक बॉडी है जो किसकी विकिरण, किस विकिरण की अवशोषित करती है। अब देखो मैंने कहा था ना कि सूर्य से जो किरण आती है वो उच्च तरंगे वाली भी होती है और उच्च तरंगदैर्ध्य वाली होती है, निम्न वाली निम्न तरंगदैर्ध्य वाली भी होती है और मध्यम वाली होती है। तो दोस्तों जो ब्लैक बॉडी होती है ना वो हाईएस्ट जो हमारे पास क्या होती है, हाई वेवलेंथ जो हमारे पास रेज होती है, ठीक है, हमारे पास हाई वेवलेंथ जिनका तरंग दैर्ध्य क्या होता है दोस्तों ज़्यादा होता है, उन्हीं को क्या करती है दोस्तों ये एब्जॉर्ब करती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, उन्हीं को क्या करेगी, एब्जॉर्ब करेगी। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दोस्तों कितना है, सिक्सटी फाइव। सिक्सटी फाइव क्या कहता है देखो, शीत ऋतु में के दिनों में हमें मौसम किस प्रकार का ज़्यादा होने पर ठंडा महसूस होती है। अब बताओ सर्दियां पड़ रही हैं तो आपको ठंड कब ज़्यादा लगेगी बताओ। गबारत बादल होते हैं तब तो ठंड लगेगी नहीं भाई, उसका कारण क्या है दोस्तों, यहाँ अगर बादल है, आप लोग देखते हो सर्दियों में बादल हो जाते हैं तो देखो यहाँ से जैसे सनलाइट आई, उसका मैंने आपको हरित गृह प्रभाव में यही तो बताया था कि अगर ये लाइट आती है तो इसके अधिक मात्रा को दोस्तों ये पृथ्वी क्या कर लेती है, अवशोषित, ये यूवी रे आती है यहाँ दोस्तों रे आने के बाद है ना, जब यहाँ से रे निकलती है पृथ्वी से, वो कौन सी होती है दोस्तों, वो अवरक्त किरणें होती है। इसका कुछ भाग तो ऊपर निकल जाता है ऐसे करके, लेकिन बाकी का भाग वापस से है ना यहीं पृथ्वी पर लौट आता है। तो ये जितनी भी किरणें होती है पृथ्वी से ऊष्मा पाने के बाद जो पृथ्वी से निकलती है वो क्या होती है दोस्तों, अवरक्त किरणें होती है। अवरक्त किरणों की एक खासियत है दोस्तों, ये किरणें हमेशा बड़े पिंडों से निकलती हैं, ठीक है, और ये अवरक्त किरणें कहाँ से निकलेंगी, अर्थ से यहाँ टप, तो इसको हम लोग बोलेंगे पृथ्वी। तो आप लोग देखिएगा इसमें क्या होगा दोस्तों, अगर बादल नहीं होंगे तो क्या होगा, मौसम साफ होगा, तो मौसम जितना ज़्यादा साफ होगा उतनी ज़्यादा हमको क्या लगेगी, ठंड लगेगी। तो आप लोग ध्यान रखना मौसम साफ वाले कंडीशन में इन शीत ऋतु वगैरह है, सर्दी है तो उस केस में हमको ये तब जाके ये चीज़ दिखाई देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 66 है, इसने कहा है कि निम्न में से कौन सा सही है। आप बताओ निम्न में से ये सही है क्या, ये सही नहीं है दोस्तों, ये हमारे पास ये सही नहीं है, सी माइनस फाइव ये नहीं सही है। आप लोगों ने देखो इसको ध्यान रखना क्योंकि मैंने थोड़ी देर पहले बताया आपको C by five F minus K thirty two बटे नाइन बराबर क्या था दोस्तों, के माइनस के, इतना याद कर लो, टू सेवेंटी थ्री बटे क्या हो जाएगा दोस्तों पाँच। रूमर रैंक को लगाएंगे तो ये रिलेशन हमको दिया हुआ है, इसमें ये नाइन है, तो हम लोग करेक्ट ऑप्शन क्या लगाएंगे दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। अब देखो आगे, आगे क्या दिया हुआ है, और भी क्वेश्चन है दोस्तों कि ये देखा रहा है विकिरण पायरोमीटर, पायरोमीटर, पैरोमीटर नहीं होता दोस्तों, ये पायरोमीटर होता है, ये भी टाइपिंग एरर है, पायरोमीटर, ठीक है। कितना तापक्रम नाप सकता है, मैंने कहा था ना ये तापक्रम दोस्तों नापना स्टार्ट कब करता है, 800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर नापना स्टार्ट करता है, उससे पहले करता ही नहीं है। तो ये मेरे पास ऑप्शन आएगा दोस्तों डी, ये आरआरबी तीन में आया है भाई, ठीक है। आगे की बात करेंगे दोस्तों, सेल्सियस तापमान, सेल्सियस तापक्रम पर जल के क्वथनांक और हमारे पास देखो एक तो क्वथनांक और एक क्या है, हिमांक है। मतलब जल कब जमता है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। कब जमता है दोस्तों, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमता है। और दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे जमने के बाद इसके मतलब बॉयल होने की, बॉयल कब होगा बताओ, बॉयल कब होगा, ये मतलब ये बाष्प में कब बदलेगा दोस्तों, ये बदलेगा हमारा हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर। हमसे इस तरह बॉइलिंग पॉइंट पूछा है, क्वथनांक, और एक क्या पूछा है, जमने वाला बिंदु। तो आप बताओ पहले क्या है बॉइलिंग, तो हम लोग लिखेंगे हंड्रेड को आगे, और उसके बाद क्या है भाई जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब जमने वाला हिमांक जो बिंदु है वो हमारे पास होगा zero degree centigrade. Question number है दोस्तों हमारे पास सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन क्या कह रहा है भाई, सिक्सटी नाइन कह रहा है दोस्तों एक अच्छे उत्सर्जक ही क्या होते हैं, अच्छे अवशोषक हो, अच्छे अवशोषक होते हैं। बिल्कुल सही बात है, जितनी ऊर्जा को वो लेंगे ना, ऐसे पदार्थ जो ज़्यादा ऊष्मा को लेते हैं तो वो उतना ही ज़्यादा दोस्तों क्या करते हैं, छोड़ते हैं। तो ये नियम किसने दिया था, ये दोस्तों किरचॉफ ने दिया था कि जो भी ऊष्मा आएगी आएगी जितना ज़्यादा उसका गेन करेंगे तो उतना ही ज़्यादा उसका क्या करेंगे दोस्तों, रिफ्लेक्शन करेंगे। जैसे किरचॉफ ने ना और भी नियम दे, एक बिंदु पर आने वाली धाराएं का योग जो होता है दोस्तों जाने वाली धाराओं के योग के बराबर होता है, ये भी किरचॉफ ने कहा था जो इलेक्ट्रिक फील्ड में है, लेकिन यहाँ दोस्तों ये heat में आ रहा है तो हम लोग इसको दूसरे तरीके से जानेंगे। एक तो उत्सर्जक का, उत्सर्जन का मतलब होता है दोस्तों अपने अंदर से एक पर्टिकुलर एरिया वाले भाग से ऊष्मा के किरणों को निकालना, क्या कहलाता है, उत्सर्जन कहलाता है। और एक होता है दोस्तों अवशोषक, अवशोषक का मतलब होगा दोस्तों अपनी तरफ से जो भी कोई ऊष्मा आ रही है तो उसको क्या करना, अवशोषित करना। तो ये किरचॉफ ने दिया था, ऑप्शन नंबर ए। आगे बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर हमारे पास कितना है, <clears throat> आगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है। अच्छा दोस्तों 69 तक ही क्वेश्चन थे जो हमने कर लिए और लास्ट क्वेश्चन हमारे पास यही था। अब देखो ये मैंने कहा था ना आपको, मैंने सत सिक्सटी नाइन क्वेश्चन करा दिए heat heat के, heat और temperature को मिला के। अब मेरे ख्याल है ना अब आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। फिर भी आपको लगता है कि सर और कराओ तो मैं और भी कराऊंगा आपको, लेकिन आप लोग दोस्तों कम से कम है ना इसको एक नहीं दो नहीं तीन चार बार देखोगे ना वीडियो को चला चला के, तब जाके आपको दिमाग में सेटलमेंट होगा, एकदम से आसानी से चीज़ें नहीं आएंगी। ठीक है भाई, अब जो भी पार्ट मिलेगा अपन नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे आपको, क्योंकि लाइट का मैं आपको टॉपिक अवेलेबल करा चुका हूँ, heat एंड पार्ट हो चुका है। ठीक है, आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा, और जो बाल आई जो बेल आइकॉन का जो बटन है ना उसको ज़रूर दबाया करो, क्योंकि उससे पता है क्या होता है, उससे ये होता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं ना तो आप तक नोटिफिकेशन जाता है। ठीक है, वो घंटी टन बजेगी, आपके दिमाग में टन होगा, नोटिफिकेशन आएगा, आप मोबाइल में देखोगे कि भाई सर की क्लास डल गई है या ये हो गया है, तो वो उस चीज़ को ज़रूर फोकस करिएगा आप लोग। ठीक है, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।